Hello everyone, this side your friend Smriti and आज हम पढ़ने वाले हैं बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के 30 क्वेश्चन हम यहाँ पर करने वाले हैं, 30 क्वेश्चन यहाँ पर करने वाले हैं जो कि हमारे साइकोलॉजी पोर्शन के होंगे। और ये प्रीवियस ईयर पेपर है हमारा, ये पेपर हमारा यूपी टेट का है। जो हमारा प्रीवियस ईयर पेपर है ये हमारा यूपी टेट का है। तो आप ये मत सोचिए कि ये यूपी टेट का पेपर है तो सिर्फ यूपी टेट को क्रैक करने में ही आ, काम आएगा, ऐसा नहीं है। जितने भी टेट्स के एग्ज़ाम्स हैं हमारे, जितने भी टेट के एग्ज़ाम होते हैं वो मेनली उनका सिलेबस सेम ही होता है, ऑलमोस्ट सेम होता है, ठीक है। तो आप मेनली अगर हम बात करें साइकोलॉजी की, तो अगर साइकोलॉजी की अगर आप हर एक पेपर जो है आपके जितने भी आपके टेट्स हैं अगर उनके प्रीवियस ईयर पेपर आप कर लेते हो तो आपके 99.9% चांसेस रह जाते हैं, हो जाते हैं कि आप उन उस पेपर को क्रैक कर पाओगे। तो देखिए हम प्रीवियस ईयर पेपर को ही यहाँ पर कवर कर रहे हैं। ये एक सीरीज़ चलाई हुई है हमने, इसमें मैं आपको सारे प्रीवियस ईयर पेपर कराने वाली हूँ। जितने भी टैट्स के एग्ज़ाम्स हैं उसकी साइकोलॉजी को लेकर हम पहले चले हुए हैं। ये 10 या 15 दिन में, 10 या मेनली I think 10 या 12 दिन में ही मैं इनको कंप्लीट करा दूँगी जितने भी टैट के प्रीवियस ईयर के पेपर हैं साइकोलॉजी से रिलेटेड। उसके बाद हम कंटेंट को स्टार्ट करने वाले हैं। मैं मेनली साइंस और मैथ्स को फोकस करूँगी। इसके साथ जो हमारी लैंग्वेज हैं हिंदी और इंग्लिश, उसके हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आंसर देखेंगे। तो देखिए अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर सकते हैं, इसको कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए, जो कि जो फ्रेंड्स आपके प्रिपेयर कर रहे हैं सी टेट के लिए, रीट के लिए, जो अभी आने वाला है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल को आपका रीट का एग्ज़ाम है, तो इसको क्रैक करने में भी ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये थर्टी क्वेश्चन हम देखते हैं कौन से हमसे किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे यूपी टेट में। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के, ये जो है हमारा हिंदी में रहेगा, ठीक है। तो मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों ही करा रही हूँ। इंग्लिश में भी हम साइकोलॉजी पढ़ रहे हैं और उसके साथ साथ हम हिंदी में भी साइकोलॉजी को करेंगे, ताकि ये ना रहे कि इंग्लिश वाले बच्चे जो है वो रह जाते हैं कैंडिडेट और हिंद कभी हिंदी वाले रह जाते हैं। तो दोनों ही एरियाज़ को देखते हुए, दोनों ही तरह से देखते हुए हम चलेंगे और हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही साइकोलॉजी को करेंगे। तो देखिए जो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान के लिए किस अनुच्छेद में छः से चौदह आयु वर्ग के बच्चों के लिए निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा का अधिकार शामिल किया गया है? तो आप जानते हो कि छः से चौदह वर्ष के आयु वर्ग के जो बच्चे हैं उनके लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार शामिल किया गया है, ठीक है। ये एन सी एफ में भी बताया गया है। तो ये कौन सा अनुच्छेद है? ये हमारा अनुच्छेद है ट्वेंटी वन ए। तो ये कौन सा अनुच्छेद है हमारा, आर्टिकल है ये ट्वेंटी वन ए। तो इसका ख्याल रखिएगा, ये हमारा ट्वेंटी वन ए आर्टिकल है जिसमें छः से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देने का प्रावधान रखा गया है। तो सेकंड क्वेश्चन है हमारा, इसका आंसर यही रहेगा।
Fourth one is the right answer, ठीक है, फोर्थ जो है इसका सही आंसर रहेगा। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रेश्मर ने व्यक्ति को निम्न में से किस प्रमुख प्रकार में वर्गीकृत किया है? तो जो क्रेश्मर थे उन्होंने क्या है, व्यक्ति को किस निम्न में से किस प्रमुख, यानी कि इनमें से आपको बताना है कि किस तरह का बताया है क्रेश्मर ने व्यक्ति को प्रमुख प्रकार में, यानी कि उसके क्या प्रकार बताए हैं। फर्स्ट वन है कृशकाय, सेकंड वन है सुडोलकाय, थर्ड है गोलकाय, या ये सभी। तो देखो क्रेश्मर ने कृशकाय की बात करी थी, दुर्बल की, सुडोलकाय की भी, गोलकाय की भी। तो जो थर्ड, ये जो फोर्थ आंसर है इसका, ये सभी, यही इसका करेक्ट आंसर है। So the next question is third, जो तीसरा क्वेश्चन है हमारा, देखिए वो टी ई टी जो है हमारा, टेट का जो उद्देश्य है, टी ई टी का जो उद्देश्य है, देखिए ये एग्जाम से रिलेटेड ही आपसे क्वेश्चन पूछ लिया गया है। जो हमारे टेट्स होते हैं, टेट टीचर एलिजिबिलिटी जो टेस्ट होते हैं, इनका जो उद्देश्य है निम्न में से किसका मापन है, तो आपको बताना है इन इसका जो उद्देश्य है, जो टेट किए जाते हैं, इसका जो उद्देश्य है वो किसका मापन है, बौद्धिक क्षमता का, अभिवृत्ति का, अभिक्षमता का या फिर मूल्यों का। तो देखिए अभिक्षमता का मापन होता है, इसमें बौद्धिक क्षमता को नहीं नापा जाता और ना ही अभिवृत्ति को और ना ही इसके साथ वैल्यू को, मूल्य को, इसमें अभिक्षमता को मापा जाता है। इसको उसको करने का टीईटी का उद्देश्य जो है अभिक्षमता को जानना है, अभिक्षमता को मापना है, मेजरमेंट, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है संज्ञान। संज्ञान का सिद्धांत जो है निम्न में से किसकी व्याख्या करता है? तो जो संज्ञान का जो सिद्धांत है ये ना तो अधिगम की व्याख्या करता, ना ही अभिप्रेरणा की और ना ही सृजनात्मकता की। ये हमारी स्मृति की व्याख्या करता है, यानी कि याददाश्त की व्याख्या करता है, जो संज्ञान का सिद्धांत है, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो फिफ्थ, निम्न में से कौन सी शिक्षा मनोविज्ञान की सर्वाधिक व्यक्तिनिष्ठ विधि है? तो कौन सी सर्वाधिक व्यक्तिनिष्ठ विधि आपको बतानी है? तो यहाँ पर जो ये फर्स्ट है आपकी अंतर्दर्शन, यही आपकी सबसे ज़्यादा व्यक्तिनिष्ठ निधि विधि है, ठीक है। अंतर्दर्शन, अंतर्दर्शन से ही आप सर्वाधिक व्यक्तिनिष्ठ, व्यक्तिनिष्ठ आप देख पा रहे हो, नाम से ही समझ आ रहा है, व्यक्तिनिष्ठ यानी कि अंतर्दर्शन, ठीक है, यही आपकी बेस्ट विधि रहेगी। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है वो है एल्बर्ट बंडूरा के बारे में। एल्बर्ट बंडूरा के बारे में पूछा गया है कि एल्बर्ट बंडूरा निम्न में से किससे संबंधित थे? तो देखिए एल्बर्ट बंडूरा थे जो और लेव वाइगोत्स्की थे जो, ये हमारे सामाजिक अधिगम सिद्धांत से संबंधित थे। तो जो इसका पहला जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सेवन, अधिगम वक्र में पठार बनता है। तो देखिए अधिगम वक्र में ना तो परिपक्वता के कारण कोई पठार आता है यानी मुसीबत आती है, परेशानी आती है, ना ही अभिप्रेरणा के कारण आती है, क्योंकि ये तो उसको हेल्प करते हैं।
अधिगम करने में, और अभिरुचि भी उसको हेल्प करते तो ये भी नहीं रहेगा। थकान अगर हो जाए बच्चे को तो वो उसके अधिगम में वक्र में पठार का काम करेगी, यानी कि उसके प्रॉब्लम क्रिएट करेगी, समस्या बन जाएगी। थकान के कारण भी बच्चा अच्छे से अधिगम नहीं कर पाएगा, सीख नहीं पाएगा, लर्निंग नहीं कर पाएगा। So the next question is दर्पण चित्र परीक्षण किसको मापने हेतु प्रयुक्त होता है? जो जो हमारा दर्पण चित्र परीक्षण है ये हमारे अधिगम अंतरण को नापने के लिए यूज़ किया जाता है। ना तो यह अभिरुचि को नापता है, ना अधिगम की गति को, ना ही सृजनात्मकता को। ये जो हमारा दर्पण चित्र परीक्षण है ये हमारा अधिगम अंतरण को नापने में यूज़ होता है, मापता है, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, क्लाउड क्लाउड जो है, क्लाउड पिक्चर टेस्ट जो है निम्न में से किसके मापन में प्रयुक्त होता है? तो जो हमारा क्लाउड पिक्चर टेस्ट होता है ये हमारे व्यक्तित्व को मापने के लिए, उसको नापने के लिए टेस्ट है। ना तो ये बुद्धि को नापता है, ना अभिक्षमता को, ना ही अभिरुचि को। तो ये व्यक्तित्व जो है इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, निम्न में से कौन सा दो शेष से भिन्न है? यानी कि सारी चीज़ें जो हैं एक ही चीज़ से रिलेटेड रहेंगी, लेकिन इनमें से एक जो है आपको भिन्न बताना है कि जो रिलेटेड नहीं है। जैसे टी ए टी है, सिक्सटीन पी एफ, मैं आपको इसका नाम बता देती हूँ, आंसर बता देती हूँ। इसका जो थर्ड वन है इसका राइट आंसर रहेगा रेवेन का जो परीक्षण है वो इन सभी से अलग है। टी ए टी से, सिक्सटीन पी एफ से एंड ड्रॉ ए मैन परीक्षण से सबसे अलग है ये हमारा रेवेन का परीक्षण। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है seven eight nine ten eleven twelve की माध्यिका है। तो देखिए अगर इसकी माध्यिका का अगर हम पता लगाएं, ठीक है, ऐसे तो ये रीजनिंग का क्वेश्चन है और मैथ्स का क्वेश्चन है, लेकिन हमें साइकोलॉजी में पूछा गया है। तो देखिए ये हमारी, अब हम इसको देखेंगे कितने हैं ये, one two three four five and six, six यानी कि इवन नंबर है। जब इवन नंबर होते हैं तो हम इसके बीच से ले लेंगे, या तीन इधर और तीन इधर, तो इसके बीच में यानी कि nine plus ten upon two, ठीक है। तो जो आंसर आएगा यहाँ पर नाइन पॉइंट फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो नाइन पॉइंट फाइव जो है यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा और यही इसका आंसर है, ठीक है। इलेवेंथ का आंसर नाइन पॉइंट फाइव होगा, इसकी माध्यिका जो है यही होगी। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, सूझ या अंतर्दृष्टि के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो ये हमारे गेस्टाल्टवादी मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने सूझ और अंतर्दृष्टि के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। तो second is the right answer. ना ही थॉर्नडाइक थे, ना ही हेटार्टी थे, हिगार्टी, ना ही स्किनर थे। तो ये हमारे क्या थे, गेस्टाल्टवादी मनोवैज्ञानिक थे। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो नंबर थर्टीन, मैकडूगल के अनुसार प्रत्येक मूल प्रवृत्ति से संबंध होता है, किसका होता है? संवेग का। तो हम जानते हैं मैकडूगल के अनुसार, मैकडूगल ने कहा है कि जो मूल प्रवृत्ति होती है उस उससे हमारे संवेग का संबंध होता है, ना ही चिंतन का होता है, ना संज्ञान का, ना ही संवेदना का। मैकडूगल के अनुसार जो हमारे मूल प्रवृत्ति है उसका हमारे संवेग से सीधा संबंध होता है।
ठीक है, नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो है पूर्व अनुभव के आधार पर संवेदना को अर्थ प्रदान करना कहलाता है। पूर्व अनुभव के आधार पर अगर आपको कोई संवेदना है तो उसको अर्थ कैसे दोगे, कैसे प्रदान करोगे, उस प्रोसेस को आप क्या करोगे, उस प्रोसेस को आप कहोगे प्रत्यक्ष ज्ञान, यानी कि आप उसको सीधा प्रत्यक्ष ज्ञान, डायरेक्ट उसकी नॉलेज आपको मिल चुकी है, उसका आप पहले से पूर्व अनुभव ले चुके हो। ना ही वो संवेदना होगी, ना भी प्रेरणा, ना ही कल्पना, वो आपका प्रत्यक्ष ज्ञान होगी, कही जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है वो है फिफ्टीन, पाँच वर्ष के मोहन की मानसिक आयु आठ वर्ष है। ठीक है, पाँच वर्ष के मोहन की आयु आयु जो है आठ वर्ष है, उसकी बुद्धि लब्धि कितनी होगी? तो हमें पता है जो आ, आ, ये होती है मानसिक आयु जो होती है, देखो जो हमारी अगर हम बुद्धि लब्धि की बात करें तो इसका जो फॉर्मूला होता है, देखिए दिखाया गया साइड में, ये वाला इसका फॉर्मूला होता है मानसिक आयु यानी कि mental age upon chronological age. ठीक है, mental age upon chronological age जो उसकी वास्तविक आयु होगी और इंटू में हंड्रेड। मानसिक आयु मेंटल एज को बोला जाता है, वास्तविक आयु क्रोनोलॉजिकल एज को बोला जाता है और इंटू में कर देंगे हम हंड्रेड। तो देखिए जो इसकी मोहन मोहन जो है पाँच वर्ष के मोहन, पाँच वर्ष का यानी कि उसकी जो आयु है क्रोनोलॉजिकल एज उसकी फाइव ईयर है और जो उसकी मेंटल आयु है वो एट ईयर्स है। तो अगर आप इसको आंसर निकालोगे तो इसका सीधा सीधा आंसर आ जाएगा, ये देखिए ट्वेंटी पर चला गया तो ट्वेंटी एट ज़ा हमारे वन सिक्सटी होता है, तो वन सिक्सटी इसका राइट आंसर रहेगा। तो जो पाँच वर्ष का जो मोहन है जिसकी मानसिक आयु आठ वर्ष है, उसकी जो बुद्धि लब्धि होगी वो हमारी वन सिक्सटी होगी। नेक्स्ट देखिए, यानी कि वो काफ़ी बुद्धिमान होगा, ठीक है, गिफ्टेड चाइल्ड होगा। जो वन फिफ्टी, वन फोर्टी होता है या वन फोर्टी से अबव होता है वो हमारे गिफ्टेड चाइल्ड होते हैं। तो जो ये मोहन है यहाँ पर गिफ्टेड चाइल्ड है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, कौन सा बुद्धि लब्धि स्तर मंद बुद्धि वाले बच्चों का प्रशिक्षण योग्य बुद्धि लब्धि स्तर कहलाती है? तो इनमें से कौन सा ऐसा बुद्धि स्तर है, बुद्धि लब्धि स्तर है जो मंद बुद्धि वाले बच्चों का प्रशिक्षण योग्य बुद्धि लब्धि स्तर कहलाता है? यानी कि मंद बुद्धि की बात करें तो मंद बुद्धि देखिए सबसे कम क्या है, पैंतीस एवं निम्न, उससे भी छोट नीचे, तो ये इसका राइट आंसर रहेगा क्योंकि यहाँ पर निम्न मंद बुद्धि की बात हो रही थी, मंद बुद्धि सबसे कम यही है पैंतीस एवं निम्न, तो ये इसका आंसर रहेगा। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो seventeen, Rorschach ink blot test का प्रयोग निम्न में से किसके मापने हेतु किया जाता है? तो जो रोशार्क का इंक ब्लॉक टेस्ट है ये हमारे व्यक्तित्व को मापने के लिए किया जाता है, ना ही इससे बुद्धि मापी जाती है, ना ही अभिक्षमता और ना ही अभिरुचि। तो जो फर्स्ट ऑप्शन है ये इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो है एटी, निम्न में से कौन सा विस्मृति का कारण नहीं है? यानी जब चीज़ों को हम भूल जाते हैं तो इनमें से कौन सा ऐसा ऐसा वो कारण नहीं है, यानी कि सीखने में कमी जो है ये हो सकती है विस्मृति कि हम चीज़ों को याद ना कर पाएँ अगर हमारी सीखने में कमी होगी। स्मरण करने की इच्छा, अगर हमारी इच्छा है स्मरण करने की, याद रखने की, तो हमारी स्मृति हो जाएगी, यानी कि विस्मृति होने का कारण नहीं है, तो ये नेगेटिव है। एंड जो यहाँ पर नहीं बोला गया, यानी कि जो नेगेटिव होगा वही यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, तो second is the right answer. इसके अलावा देखिए मानसिक द्वंद्व जो है अगर, तो ये क्या है, विस्मृति का कारण होता है। सीखने की दोषपूर्ण विधियाँ जो है विस्मृति का कारण बनती हैं। सो जो सेकंड जो होगा स्मरण करने की इच्छा, ये हमारा करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन नाइनटीन है, वह विज्ञान जो संख्यात्मक पद्धति को एकत्रित करने, विभाजित करने, प्रयुक्त करने, तुलना करने और व्याख्या करने की विधि से संबंधित है कहलाता है। तो ऐसा विज्ञान हमारा सांख्यिकी कहलाता है। जो जो संख्यात्मक पद्धति को एकत्रित को संख्यात्मक पद्धति को ही एकत्रित करने, विभाजित करने, प्रयुक्त करने, तुलना करने और व्याख्या करने की विधि से संबंधित है, तो ये हमारा सांख्यिकी कहलाता है। और first one is the right answer. Second देखिए, ये ट्वेंटी जो हमारा क्वेश्चन है, पिछड़े बच्चों के लिए शैक्षिक लब्धि की अवधारणा किसने दी थी? तो ये हमारी दी सीरिल बर्ट ने। तो जो पिछले बच्चे, पिछड़े हुए बच्चे जो हैं उनके लिए जो शैक्षिक लब्धि की जो अवधारणा दी गई थी ये हमारी सीरिल बर्ट के द्वारा दी गई थी। ना तो गार्टन ने दी, ना बर्टन हॉल ने दी, ना ही सुनील ने दी। तो आपसे अगर नेगेटिव में भी पूछ लिया जाए तो आपको ये एलिमिनेट करने आने चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से भी आप इनको याद रख सकते हो। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वह निम्न में से, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, निम्न में से कौन सा एक उत्तम परीक्षण की विशेषताओं से भिन्न है? तो उत्तम परीक्षण की विशेषताओं से भिन्न बताना है आपको कि कौन सा भिन्न है। तो वो देखिए जैसे विश्वसनीयता, विश्वसनीयता है, ये हमारा बिल्कुल ज़रूरी है, रिलायबल होना चाहिए, वैधता जो है वैलिडिटी भी होनी चाहिए, वस्तुनिष्ठता भी होना चाहिए, और इसके साथ जो अभिक्षमता है इसके ऊपर डिपेंड नहीं करेगा आपका जो उत्तम परीक्षण होगा वो आपकी अभिक्षमता के ऊपर डिपेंड नहीं करेगा। तो ये जो फोर्थ वन है, fourth one is the right answer. Next जो क्वेश्चन है वो है ट्वेंटी टू, बाईसवां जो हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा बुद्धि का सिद्धांत नहीं है? तो आपको बताना है बुद्धि का सिद्धांत कौन सा नहीं है। तो देखिए एक तत्व का सिद्धांत भी बुद्धि का सिद्धांत दिया गया है, द्वितत्व का सिद्धांत भी हमने पढ़ा है और बहुतत्व का सिद्धांत भी पढ़ा है, लेकिन जो प्रत्यागमन का सिद्धांत है ये नहीं है। तो यही इसका राइट आंसर रहेगा क्योंकि हमसे नहीं ही पूछा गया है। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है ट्वेंटी थर्ड, निम्न में से कौन सी एक अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है? तो देखिए जो हमारी लार ग्रंथि होती है ये एक अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं होती। इसके अलावा जो एड्रीनल ग्रंथि है या पीयूष ग्रंथि है या फिर थायराइड ग्रंथि, ये हमारी अंतःस्रावी ग्रंथियाँ होती हैं। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है तो हमारे इसमें जो लार है, लार जो है हमारी अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं होती, तो third one is the right answer. Next हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्थ, पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की द्वितीय अवस्था है। तो प्याजे की जब बात करें, प्याजे ने कुछ स्टेजेस दी हैं संज्ञानात्मक विकास की, तो उसकी जो द्वितीय अवस्था है वो हमारी है पूर्व संक्रियात्मक की अवस्था, ठीक है। प्री कन्वेंशनल जो स्टेज है उसी को पूर्व संक्रियात्मक की अवस्था कहा जाता है। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, शारीरिक विकास को प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है? तो इनमें से कुछ कारक दिए गए हैं, तो आपको बताना है कि शारीरिक विकास को कौन सा कारक जो है प्रभाव डालेगा। तो वंशानुक्रम जो हमारे शरीर पर प्रभाव डालेगा बिल्कुल सही है, खेल और व्यायाम भी डालेगा, इसके साथ साथ हमारा वातावरण भी डालेगा। तो इसका आंसर जो रहेगा ये सभी इस, इसका करेक्ट आंसर होगा। तो option number D is the right answer. So the next question is twenty six, बुद्धि लब्धि की गणना का सही सूत्र निम्न में से कौन सा है? तो बुद्धि लब्धि की जब गणना की जाती है तो उनमें से सही जो सूत्र है, जो फॉर्मूला है ये यही है, मानसिक आयु अपॉन वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड, ठीक है, मानसिक आयु बटा वास्तविक आयु गुना सौ, ठीक है। तो जो हमारी क्रोनोलॉजी मेंटल एज होती है अपॉन क्रोनोलॉजिकल एज होती है इंटू हंड्रेड, इसी को हम बुद्धि लब्धि का सूत्र फॉर्मूला कहा कहते हैं। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन, चिंतनशील सोच की चर्चा इनमें से किसने की है? तो जो चिंतनशील जो सोच है उसकी इसमें से चर्चा किसने दी की है? तो ये जो चिंतन सोच की जो चर्चा करने वाले जो थे हमारे, ये हमारे ड्यूवी थे। तो first one is the right answer, ठीक है। चिंतनशील की क्या है, इसने चर्चा की थी, चिंतनशील सोच बताई थी, ठीक है। तो इसने किसने बताई थी? ये हमारी ड्यूवी जी ने बताई थी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन ट्वेंटी एट, आगम आगमनात्मक तर्क के सूत्रों में कौन सा शामिल नहीं है? देखिए दो दो तरह के होते हैं, आगमनात्मक और निगमनात्मक। तो उसमें से जो हमारी कल्पना है ये आगमनात्मक तर्क के स्तरों में से शामिल नहीं है। इसके अलावा जो अवलोकन है ये भी आगमनात्मक में आता है, सामान्यीकरण भी आता है और उसके अलावा प्रयोग भी आता है, लेकिन जो कल्पना है वो इसमें नहीं आता। तो fourth one is the right answer. Next question twenty nine, सीखी गई बात को धारण करने और पुनः स्मरण करने में असफल होना क्या कहलाता है? तो ये हमारा विस्मरण कहलाता है, ठीक है। ना तो धारण करना है, ना स्मरण करना है, ना ही चिंतन करना है। सीखी हुई बात को वो क्या कर रहा है, धारण करने के लिए पूर्ण पुनः स्मरण कर रहा है, बार बार उसको दोहरा रहा है, तो ये विस्मरण कहलाता है। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, मूल प्रवृत्ति की एक प्रमुख विशेषता है जो पाई जाती है, कहाँ पाई जाती है? केवल मनुष्य में पाई जाती है, केवल बिल्लियों और चूहों में पाई जाती है, सभी प्राणियों में, तथा यह जन्मजात व प्राकृतिक होती है। तो जो मूल प्रवृत्ति की एक मुख्य विशेषता है ये हमारी सभी प्राणियों में पाई जाती है और ये जन्मजात और प्राकृतिक होती है, यानी कि हर एक जो इंसान होता है या जानवर या फिर कोई प्राणी होता है वो अपने आप में अलग है और वो प्राकृतिक रूप से अलग है और ये जन्मजात उनमें एक विशेषता पाई जाती है। सो ओके फ्रेंड्स, ये यही हमारे जो है थर्टी क्वेश्चन थे यूपी टेट के एग्ज़ाम प्रीवियस ईयर पेपर से जो मैंने लिए हुए हैं, ठीक है। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर कीजिएगा, जिसके लिए भी ये यूटिलाइज़ हो सके, जिसके लिए भी ये यूज़फुल हो, उसके साथ इसको शेयर कीजिएगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए और अपडेट्स पाने के लिए। Thanks for watching, thank you so much. देखने के लिए शुक्रिया, थैंक यू.